हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका royaldotech चैनल। तो आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों के कंप्यूटर किसे कहते हैं, ठीक है, कंप्यूटर का क्या काम होता है। तो मैं आपको बेसिक बताने वाला हूं कि कंप्यूटर क्या होता है, ठीक है। तो एकदम सीधी और सरल भाषा में समझाने की कोशिश करूंगा, वो भी हिंदी के अंदर। तो अगर जानना चाहते हो कि कंप्यूटर क्या है दोस्तों, तो वीडियो के साथ पूरे बने रहिएगा। तो चलिए फिर आज का वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों तो दोस्तों कंप्यूटर एक मशीन है जो कि कुछ तय निर्देशों के अनुसार कार्य को संपन्न करती है। एक ही ऐसे इलेक्ट्रॉनिक यंत्र है दोस्तों जिसे बनाया गया है जानकारी के साथ काम करने के लिए। तो दोस्तों ये शब्द जो कंप्यूटर है वो लैटिन शब्द से लिया गया है, जो कि है दोस्तों कंप्यूटर, ठीक है, जो कि लिया गया है लैटिन शब्द से। इसका अर्थ होता है दोस्तों कैलकुलेशन करना, यानी कि गणना करना दोस्तों। तो ये इसका बेसिक अर्थ होता है दोस्तों। इसका मुख्य तौर से तीन काम होते हैं, ठीक है, तीन काम दोस्तों होते हैं। पहला डेटा को लेने, जिसे हम इनपुट भी कहते हैं। दूसरा काम उस डेटा को प्रोसेस करने का होता है, और, और आखिरी काम उस प्रोसेस डेटा को दिखाने का होता है, जिसे हम आउटपुट भी कहते हैं दोस्तों, ठीक है। जैसे कि मैं कुछ बोला, ठीक है, वो कैमरे में, मैं अभी वीडियो कैमरे में बना रहा हूँ, तो मैं जो बोला और कैमरे में गया वो होता है दोस्तों इनपुट, ठीक है। यानी मैंने कैमरे के अंदर इनपुट दिया दोस्तों, और कैमरे में उस, उस कैमरे ने उसको प्रोसेस करके मुझे सेव करके दिया, वो जो सेव करके मुझे अपने मोबाइल में दिखा वो होता है दोस्तों आउटपुट, ठीक है। मतलब जो मैंने इनपुट दिया वो मुझे प्रोसेस करके दिया आउटपुट, ठीक है। तो ये बेसिकली इनपुट और आउटपुट का मतलब होता है दोस्तों। अब बता दूं दोस्तों कि कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था दोस्तों। तो मॉडर्न कंप्यूटर का जनक चार्ल्स बेबेज को कहा जाता है दोस्तों, क्योंकि उन्होंने ही सबसे पहले मैकेनिकल, मैकेनिकल कंप्यूटर को डिज़ाइन किया था, जिसे एनालिटिक इंजन के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों। इसे इसमें पंच कार्ड की मदद से डेटा को इंसर्ट किया जाता था दोस्तों। तो कंप्यूटर को हम एक ऐसा एडवांस इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस कर सकते हैं जो कि रॉ डेटा को इनपुट के यूज से लेता है, फिर उस डेटा को प्रोग्राम सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन, ठीक है, के द्वारा प्रोसेस करता है और आखिर के परिणाम को आउटपुट के रूप में प्रकाशित करता है दोस्तों। ये दोनों नॉमेरिकल और नॉन नॉमेरिकल कैलकुलेशन को प्रोसेस करता है दोस्तों। वैसे तो दोस्तों कंप्यूटर का कोई फुल फॉर्म नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दूं दोस्तों कंप्यूटर का फुल फॉर्म तो दोस्तों सी से होता है कॉमनली, ओ से होता है ऑपरेट और एम से होता है मशीन, पी से होता है पार्टिकल, ठीक है, यू से होता है यूज फॉर, एंड टी से होता है टेक्निकल, ई से होता है education और आर से होता है दोस्तों research, ठीक है। तो ये होता है उसका फुल फॉर्म, ठीक है। डिस्प्ले पर आ रहा होगा, आप देख लेना दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों कंप्यूटर की परिभाषा की, तो किसी भी मॉडर्न डिजिटल कंप्यूटर के कई कंपोनेंट है, लेकिन इनमें से कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण है, जैसे input device, output device, CPU, central processing unit भी कहते हैं दोस्तों, मास स्टोरेज डिवाइस और मेमोरी दोस्तों। तो सबसे पहले बात करें तो दोस्तों एक्सेप्ट डेटा यानी कि इनपुट, प्रोसेस डेटा यानी कि प्रोसेसिंग, प्रोसेस आउटपुट यानी कि आउटपुट और स्टोरेज रिजल्ट यानी कि स्टोरेज, ठीक है। तो ये कुछ सामान्य चीज़ें हैं कंप्यूटर की जो आपको याद रखनी चाहिए दोस्तों। अब दोस्तों बात करते हैं कि कंप्यूटर कैसे काम करता है। तो दोस्तों इनपुट डेटा यानी कि इनपुट वो स्टेप है जिसकी रॉ इंफॉर्मेशन को इनपुट डिवाइस इस्तेमाल करके कंप्यूटर में डाला जाता है। ये कोई लेटर, पिक्चर या कोई वीडियो भी हो सकता है दोस्तों। इसके बाद आता है दोस्तों प्रोसेस, ठीक है, यानी प्रोसेस के दौरान इनपुट हुए डेटा को इंस्ट्रक्शन के अनुसार प्रोसेसिंग की जाती है। ये पूरी तरह से इंटरनल प्रोसेस होती है दोस्तों। इसके बाद आता है दोस्तों आउटपुट, ठीक है। आउटपुट के दौरान जो डेटा पहले से प्रोसेस हो चुकी है उसे रिजल्ट के तौर पे शो किया जाता है और यदि हम चाहे तो इस रिजल्ट को सेव करके मेमोरी में रख भी सकते हैं फ्यूचर के इस्तेमाल के लिए दोस्तों। अब दोस्तों बात करते हैं कि कंप्यूटर में कौन-कौन सी चीज़ें आती है। तो दोस्तों सबसे पहले तो आता है उसका पावर सप्लाई दोस्तों, ठीक है, जिसे हम सीपीयू भी कहते हैं। उसका कंपोनेंट के अंदर आते हैं दोस्तों motherboard, hard drive, RAM, processor, CD drive, video card, sound card, network card, Bluetooth card, WiFi card दोस्तों बहुत सारी चीज़ें आती है जिसके ऊपर मैं डिटेल में वीडियो बना चुका हूँ, कुछ चीज़ों पे और कुछ पे बनाना बाकी है दोस्तों। तो सारी चीज़ों के लिए अगर जानना चाहते हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसी टेक्नोलॉजी की वीडियो मैं आपको दिखाता रहता हूं दोस्तों। अब दोस्तों कंप्यूटर किसे कह सकते हैं, तो दोस्तों पहला तो होता है हमारे घर पे जो हम नॉर्मली यूज़ करते हैं वो पीसी, ठीक है, पर्सनल कंप्यूटर होता है। उसके बाद होता है दोस्तों लैपटॉप, और लैपटॉप को भी एक पीसी के अंदर ही गिना जाता है दोस्तों, ठीक है, पर्सनल कंप्यूटर के अंदर ही गिना जाता है। उसके बाद आता है दोस्तों टैबलेट, तो जो कि काफ़ी हद तक कंप्यूटर की तरह ही होता है टैबलेट भी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको कंप्यूटर क्या है वो समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों ज़्यादा वीडियो लंबी ना हो इसलिए मैं आपको शॉर्ट में समझा दिया हूं। अगर फिर से ना समझ में आए तो वीडियो दोबारा से देख लेना दोस्तों, और ऐसे ही टेक्नोलॉजी वीडियो के लिए चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना दोस्तों। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।